वेल्गम फ्रेट्स तूटरीकामरा.com चैनल और आज वीडियो में हम डिस्कॉस करने वाले हैं टॉप 10 बेस्ट सोनी कैमरों के नाम जो कि इंडिया में अबलेबल हैं अफोस हम कुछ एक मेजर फीचर्स के बारे में भी डिस्कॉस करने वाले हैं इस वीडियो में उन कैमरों क और साथी साथ अगर आप अपने बजट को ध्यान में रखे हुए हो आपको अपनी रिक्वार्मेंट्स बहुत बहुत बहुतर तरीके से पता है तिन इस वीडियो इस वीडियो इस बेड़ फॉर यू आप बहुत ही क्लियरली डिसाइड कर लोगे कि आपको कौन से कैमरा प सबसे पहले मैं उस कैमरे का नाम लूँगा जो इन जनरल कोई भी यूज़ कर सकता है जिसमें लेंस बदलने की कोई भी जहनजट नहीं है और अगर आप व्लॉग बनाते हों साइज मैटर करता है कि आपका कैमरा कंपैक्ट रहना चाहिए आपने कैमरा उठाया व्लॉगिं दा कैमरा है और अगर आप उसके ग्रिप के साथ यूज़ करते हो दिन इस परफेक्ट कैमरा मेट फॉर व्लॉगर्स कोई भी हैसल नहीं कोई भी लेंस बदलने की आपको जरूवत नहीं है वन इन ऑल सिस्टम है एक बार आपने खरी लिया बस जंजट मुक्ती सो जेवी व क्लिप कार्स पर आप नजर ठिकाया रखना मैं लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में और जबी भी अबलेबल हो आप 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 से पर्चेस करके इस पर माउंट कर सकते हो अब हम सबसे पहले बात करते हैं बिगनियर्स कैमरे की ना 2021 में अगर आप एक बजट कैमरा लेन आपकोस सोनी एशिक्स थाउजंड कैमरा आज की डेट में एक यूजबिल कैमरा है अंडर बजट तो कहीं ने कहीं आप एक लिम्टेड बजट में स्वापिंग करना चाहते हो और आपको एक मिररलेस कैमरा चाहिए और फोटोग्राफी परपस हाँ यह फुल एच्डी नहीं है सेल्फी फ्रेंडली डिस्प्रे स्क्रीन नहीं है तो आप इसे इमजस खीचने का एक बहुत अच्छा डिवाइस मान सकते हो फुल एच्डी वीडियो तो यह रिकॉर्ड करेगा बठा जैसे मैंने कहा आप इससे यूट्यूब के व्लॉक्स अच्छे नहीं बना प आल-in-one camera चाहिए वो भी मैं budget की बात करा हूँ बहुत ज़्यादा budget से नहीं भागने वाला है जिससे आप बहुत अच्छी images भी ले सको class leading AF system है यानि कि इस price range में जो आपको ये AF system दे रहा है आई tracking दे रहा है face tracking दे रहा है बाकी camera में इतनी उमदा eye tracking और face tracking अब लेवल नही इवन in 4K video mode यहां उसका नाम है Sony का A6100 camera और मैं आपको एक और बात बता दो A6100 की बात कर लो A6400 की या A6600 camera की यह जितने भी तीनों camera हैं even Sony के जितने भी higher end cameras यह सारे over sampled 4K videos बनाते हैं इसके बारे में आपको थोड़ा सा यह जानना जरूरी है कि over sampled 4K होता क्या है पहले य जितने भी camera even A6100 camera I'm not talking about the A6000 camera उसमें यह चीज़े नहीं होती हैं बठा A6100 camera पहले 6K की video बनाता है फिर उसे down sample करता है 4K में यानि कि आपको बहुत ही enormous detail मिलेगी बहुत ही rich colors मिलेंगे और काफी well controlled noise आपको मिलने वाली है so of course video purpose के लिए camera बहुत उंदा है selfie friendly display screen है और आप आराम से इससे images भी ले सकते हो 11 fps की continuous shooting speed है इस camera की more or less एक all-in-one perfect camera beginners के लिए तो अगर आपको videos बनाने है vlogs बनाने है A6100 camera is best for beginners और अगर आपको handheld vlogs इससे बनाने है then you can use the 60 mm sigma lens 60 mm sigma lens वा invest करो बहुत उंदा lens है office और room में videos बनाने है बैठ कर बनाने है then 30 mm की जो sigma lens है बहुत ही उंदा है portrait photography की sock है या hall और थोड़ी बड़ी space में आप videos बनाते है then you can try the 56 mm sigma lens also but it do need space good working space but for normal room और office 30 mm की lens बहुत more than enough है चलिए अब हमाते अपने next recommendation की तरफ अब हम बात करते हैं सोनी के a6 photo camera के बारे में इन दोनों के बीच में क्या major differences है a6 photo camera a6 photo camera मैंने एक detailed comparison review बना के रखी हुई है link कर दूँगा में description में आप देख लेना in short in short मैं आपको बता दूँँ देखो यहां पर आपको hybrid log gamma मिरेगा यहां पर आपको थोड़ा ज्यादा extensive editor हो आप को ज्यादा latitude वाली video files चाहिए जिसमें आप ज्यादा एडिट कर सको highlights low lights पे काफी अची तरीके से काम कर सको देन एक और खासियत है एक और खासियत है इसमें कोई भी recording limit नहीं है यानि कि इसमें आप बहुत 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 तरीके से अपनी videos को record कर सकते है इस पेस्पिकली अगर आप wedding में जैसे संगीत ceremony record कर रहे हो या आप long interviews ले रहे हो जिसमें कि अगर 30 minute की recording limit है आपके camera में तो एक sports photography की बात कर लें तो of course 11 fps की shooting speed milli class leading AFF 425 phase AF points का support है और कहीं ने कहीं आपकी जो buffer memory है A612 camera से काफी अच्छी increase way में available है आप अराम से इसे as a sports photography camera भी use कर सकते हूँ if you are interested in sports photography, videography as well as casual shooting so this is also a very good all-in-one camera at its price range इस price range भी available है ये class leading camera है और class leading specs के साथ आया हुआ है now let's talk about the A6600 camera अगर आप अपने budget को थोड़ा और अपि scale कर लेते हो then you have the Sony A6600 camera अब देखिए sensor इन तीनों camera में same है A6100 camera उठाओ या A6600 camera उठाओ कुछ एक features की differences है A6600 camera में major difference यह है कि आपको built-in IBIS unit मिलती है यानि कि sensor shift image stabilization unit जो आपको थोड़ी better stability देगी आपके images में आपके videos में थोड़ी बड़ी battery grip है battery power भी इसकी अप scaled है so एक अच्छा polished camera है यह और अफकोस इसके लिए आपको थोड़ा ज्यादा पैसे चुकाने होंगे so literally A642 camera एक बहुत ही suitable camera है जहां तक IBIS की बात है तो थोड़ा आप wide angle पे suit करो और later on post processing में भी आप अपनी video footage को थोड these three are the best APS-C mirrorless camera available right now अब हम अपने price range को थोड़ा सा और आप scale करते हैं और आते ही A7-3 और A7-C के पास बहुत ही सौट सब्दों में बयां करें तो यहां पर मैं आपको बता दूँ A7-3 is made for photographers and A7-C is made for video bloggers, cinematographers तो A7-C camera optimized video blogging के लिए काफी उन्नत तरीके की zero-based image stabilization को Sony ने डाला है और AF sensitivity को भी काफी upscaled करा है अपने इस camera में और design wise हम बात करें तो vlogger friendly है तो कुछ एक controls को हटाएंगा है और detailed में आपको इन दोनों के बीच में differences देखने हैं तो मैं video डाल दूँगा link i icon में या नीचे description में आप देख लेना क्या differences है A73 versus A7C अब हम आते हैं थोड़ा high-end camera के तरफ अब हम बात करेंगे A7S3 के बारे में A7R4 के बारे में और A92 के बारे में देखिए जिस तरह का इनका नाम है मैं आपको बहुत ही short बता दूँ A7S as for sensitivity यहाँ पर A7S series जो है काफी ultra sensitive full frame sensors के साथ आती है 12MP की resolution आपको द size को देखो बट इनकी sensitivity class leading होती है उसी तरफ पर अगर हम A7R series की बात करें तो R for resolution यहाँ पर आपको resolution बहुत enormous यह camera देते हैं price point भी काफी जादा है तो कहीं न कहीं अगर आप professional photographer हो commercial photography करते हो और अपने studio setup में आप काम करते हो दिन A7R series is made for you और finally A9 series, A9 series sports photographers के लिए बनी हुई है dedicated for speed तो इन तीनों series जो है तीन अलग अलग तरह के photographers, videographers, cinematographers के लिए बनी हुई है और आपका सिर्फ और सिर्फ workflow video का है आप cinematography में interest रखते हो और कहीं ने कहीं आपको एक compact cinematography solution चाहिए then you should go with the latest Sony FX3 camera FX3 camera के बारे में भी मैंने काफी detailed video बना रखी वो इसका link में कर दूँगा, description में आप जरूर देख लेना, FX3 उनके लिए है जो cinematography की line में है और कहीं न कहीं उन्हें एक बहुत ही अच्छा और dedicated video camera चाहिए then of course FX3 is one of the best option right now, काफी compact है, handheld cinematography भी कर सकते हो इसके साथ बहुत ही उ बात कर लें, अब देखो ये जो A1 series है, इसमें Sony ने resolution, speed और sensitivity को mix करने की कोसिस करी है, A7R series की भी जलक इसमें आपको दिखेगी, A7S series की भी features इसमें आपको कहीं न कहीं दिखेंगे, और कहीं न कहीं A9 की speed की भी जलक आपको इसमें दिखने को मिलेगी, यानि कि Sony का ये एक flagship mirrorless camera model है, so इसकी price point के अगर हम बात कर लें, तो बहुत ही ज्यादा costly, 5 लग के उपर इसकी body की price है बठा, ये of course इतनी हम उमीद कर सकते हैं इसकी price क्योंकि कहीं न कहीं Sony का flagship mirrorless camera है, और Sony ने अपने तीनो जो best series है, उनकी A7R, A9 और A7S, इन तीनों को fuse करने की कोसिस करी है इस camera में, so this is the ultimate the alpha A1 camera with all the best feature of A7R, A7S and A9 series, तो ये थे best camera Sony के, of course मैंने 10 से ज्यादा camera के नाम गिना दिये आपको, बट ये जितने भी camera के नाम मैंने बताए हैं इस video में, ये सारे best of best camera है, और 2021 में आप इन सारो camera में से कोई भी purchase कर सकते हैं, अपनी budget और requirement के अनुसार, ज्यादा details आपको जानी, comparisons देखते हैं, then you should look at the description box below, उसमें मैं कई सारे camera के link दे दूँगा, detail specs, review, comparisons, आराम से देखो, उसके बाद decision लो, कि आपको कौन से camera के साथ जुड़ना चाहिए, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धनेवाज, वीडियो अच्छा लगा हो, तो लाइक क बीद तक जुड़े हो इस वीडियो से, subscribe भी कर लो for future updates, live news and video.